रुक करते हैं दिल्ली की खबर पे, तो जहां जनता बाबरपुर विधानसभा बी ब्लॉक गली छह और गली नंबर एक गली अधिकतर लिंक गलियां हालत में है, तो जनता आए दिन आवाज उठाती रहती, लेकिन लेकिन कोई सुनवाई की लिए तैयार नहीं है। बाबरपुर विधानसभा क्षेत्र वार्ड क्रमांक 234 के नव निर्वाचित निगम पार्षद हाजी जरीफ भी अपने कार्यों में फेल होते नजर आ रहे हैं। ब्लॉक गली नंबर 6 लिंक गलियां नाली की सफाई टाइम पे नहीं होती, तो स्थानीय लोगों को कहना है कि 15-15 दिन हो जाते हैं तो नलिया नालियों की सफाई को नाली कूड़ा उठाने में इतनी सुस्ती और लापरवाही की जाती है। वो कूड़ा वापस वाली में पहुंचता है और नाली में पहुंचकर गली नंबर 6 लिंक लेफ्ट साइड एक माह बीत जाता है और नालियों की सफाई नहीं होती। गली पतली होने के कारण कूड़े उठाने की ठेली कभी भी टाइम से नहीं आती, ऐसा भी लोगों ने कहा है। नाली की सफाई करे हुए चार दिन बाद भी कूड़ा उठाने को कोई तैयार नहीं है। संबंधित कर्मचारी फोन उठाने को तैयार नहीं है। गली में स्थानीय लोगों का निकलना मुश्किल हो चुका है। स्थानीय निवासियों का कहना है कि ना निगम पार्षद वार्ड 234 का हाजी जरीफ सही काम नहीं कर रहा है। सुनेगे सबकी, करेंगे अपने मन की, बोलने वाला जो है वो कार्य हो रहा है। अब जनता का हुआ जीना दुश्वार, ऐसा भी लोग बता रहे हैं।